PET की परीक्षा हुई शुरू, रेलवे स्टेशनों पर अभ्यर्थियों का हुजूम। प्रशासन की व्यवस्था की खुली पोल। PET की परीक्षा की आज से शुरुआत। प्रदेश के कई प्रमुख शहरों के रेलवे स्टेशन पर दिखी भीड़। प्रयागराज, कानपुर, गोरखपुर रेलवे स्टेशन पर भीड़। अभ्यर्थियों के साथ साथ बाकी यात्री भी कर रहे हैं सफर। PET की परीक्षा हुई शुरू, रेलवे स्टेशनों पर अभ्यर्थियों का हुजूम। प्रशासन की व्यवस्था की खुली पोल। प्रदेश के कई प्रमुख शहरों के रेलवे स्टेशन पर दिखी भीड़। प्रयागराज, कानपुर, गोरखपुर रेलवे स्टेशन पर भीड़। अभ्यर्थियों के साथ साथ बाकी यात्री भी कर रहे हैं सफर। आज से PET परीक्षा की शुरुआत। अलीगढ़ में सांवरिया हॉस्पिटल में डिलीवरी को भर्ती प्रसूता की हुई मौत। परिजनों ने हॉस्पिटल स्टाफ पर लापरवाही का लगाया आरोप। आक्रोशित परिजनों और समर्थकों ने रोड जाम कर किया प्रदर्शन। सूचना पर पहुंची पुलिस प्रदर्शनकारियों को समझाने में जुटी। हंगामे के चलते हॉस्पिटल स्टाफ हुआ फरार। अतरौली थाना इलाके के रामघाट रोड की है घटना। अलीगढ़ में सांवरिया हॉस्पिटल में डिलीवरी को भर्ती प्रसूता की हुई मौत। परिजनों ने हॉस्पिटल स्टाफ पर लापरवाही का लगाया आरोप। और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता हितेश हमारे साथ, माफ कीजिएगा नितेश हमारे साथ जुड़े हैं। नितेश, एक डिलीवरी प्रसूता की मौत हो गई है जिसको लेकर परिजनों ने जमकर हंगामा काटा है।
नंदिनी, मैं आपको बता दूं, ये पूरा मामला गुवाहाटी क्षेत्र रामघाट रोड का है, सावरिया हॉस्पिटल का। मैं आपको बता दूं, प्रसूता को भर्ती कराने के बाद उसकी अचानक मौत हो गई। उस मौत होने के कारण उसके जो परिवारजन है वो आक्रोश में आ गए और उन्होंने प्रदर्शन शुरू कर दिया। उनके द्वारा बताया जा रहा है डॉक्टर की लापरवाही के द्वारा उनके जो परिजन है उसकी मौत हुई है, इस तरीके की बात कही जा रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका नितेश।
यूएन में भारत ने लगाई पाकिस्तान की क्लास। कश्मीर को भारत ने अपना अभिन्न अंग बताया। संयुक्त राष्ट्र में रूस यूक्रेन मुद्दे पर चल रही थी बात। पाक प्रतिनिधि ने कश्मीर की तुलना रूस यूक्रेन से की, जिसके बाद भारत की तरफ से मुंह की खानी पड़ी। यूएन में भारत ने लगाई पाकिस्तान की क्लास। कश्मीर को भारत ने अपना अभिन्न अंग बताया। संयुक्त राष्ट्र में रूस यूक्रेन मुद्दे पर चल रही थी बात। पाक प्रतिनिधि ने कश्मीर की तुलना रूस यूक्रेन से की, जिसके बाद भारत की तरफ से मुंह की खानी पड़ी। राजधानी लखनऊ में लगातार मिल रहे हैं डेंगू के मरीज। एक दिन में डेंगू के 37 नए केस मिले। अलीगंज में 11, आलमबाग में 7 और इंदिरानगर में 6 केस मिले। इस साल अब तक 400 से ज्यादा केस मिले। अभी तक डेंगू से एक की मौत नहीं हुई। और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता रितेश हमारे साथ जुड़े हैं। रितेश, राजधानी में लगातार डेंगू के मरीज बढ़ते जा रहे हैं।
जी, लगातार एक महीने से डेंगू के जितने मरीज बढ़ रहे हैं, इससे काफी चिंता का विषय है ये। लेकिन जो ग्राफ है मौतों का, उस मौत एक भी नहीं हुई राजधानी में, केस ज्यादा बढ़े हैं। अब तक जो 400 केस हो चुके हैं लगभग। अभी हाल का कल का अगर केस देखा जाए तो 37 नए केस कल मिले थे। अलीगंज में 11, आलमबाग में 7, इंदिरा नगर इलाके में 6 केस मिले थे। इसके बाद प्रशासन भी सख्त हुआ है, फॉगिंग करने के भी निर्देश जारी किए गए हैं। एहतियात के तौर पर स्कूलों में डीएम ने आदेश जारी किया है कि सभी बच्चों को फुल बाह की आस्तीन के कपड़े पहन करके उनको बुलाया जाए, किसी तरीके की कोई दुर्घटना न इस तरीके की हो पाए। डेंगू को लेकर के जो प्रशासन ने गाइडलाइन जारी की है वो विद्यालयों के लिए किया है कि बच्चों को पूरे आस्तीन के कपड़े पहनने के लिए बुलाएं और फॉगिंग दिन में कम से कम 2 बार कराएं।
जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका रितेश।
विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना पहुंचे सैफई। स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव को श्रद्धांजलि देने पहुंचे सैफई। सतीश महाना ने अखिलेश यादव से की मुलाकात, परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त की। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना पहुंचे सैफई। स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव को श्रद्धांजलि देने पहुंचे सैफई। सतीश महाना ने अखिलेश यादव से की मुलाकात, परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त की। लोक निर्माण मंत्री जितिन प्रसाद प्रयागराज के दौरे पर। 12 बजे नगर निकाय चुनाव को लेकर करेंगे बैठक। जिलाध्यक्ष, महानगर अध्यक्ष, स्थानीय सांसद होंगे शामिल। पार्टी पदाधिकारियों के साथ भी करेंगे बैठक। लोक निर्माण मंत्री जितिन प्रसाद प्रयागराज के दौरे पर। 12:30 बजे नगर निकाय चुनाव को लेकर करेंगे बैठक। जिलाध्यक्ष, महानगर अध्यक्ष, स्थानीय सांसद होंगे शामिल। पार्टी पदाधिकारियों के साथ भी करेंगे बैठक। और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता पवन हमारे साथ जुड़ रहे हैं। पवन, लोक निर्माण मंत्री जितिन प्रसाद प्रयागराज के दौरे पर और नगर निकाय चुनाव को लेकर बैठक करेंगे, इसको लेकर और क्या कुछ अधिक जानकारी सामने आ रही है?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से निकाय चुनाव की तैयारियां जो है वो जोरों पे हैं और जो जितने भी राजनीतिक दल हैं वो लगातार अपनी इस निकाय चुनाव की तैयारियों को लेकर जुटे हुए हैं। आज पीडब्ल्यूडी मंत्री जतिन प्रसाद प्रयागराज के दौरे पर हैं, जो वो 12 बजे प्रयागराज के सर्किट हाउस में बैठक करेंगे और इस बैठक के दौरान जिला नगर जो अध्यक्ष हैं वो चाहे यमुना पार हो चाहे गंगा पार हो और जो पार्टी के कार्यकर्ता उनके साथ रहेंगे। हालांकि इस दौरान कुछ और सांसद भी हैं जो प्रयागराज के, वो भी बैठक में रहेंगे। तो जिस तरीके से ये बैठक है वो निश्चित रूप से दिख रही है कि निकाय चुनाव को लेकर जो पार्टी की तैयारियां हैं वो जोरों पे हैं और जो निकाय चुनाव है उसको लेकर अभी तिथियां हालांकि घोषित नहीं हुई हैं, लेकिन तैयारियां जो है वो पूरी तरीके से जमीनी स्तर पर दिख रही हैं। जी।
जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पवन।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।